Katha Sakhi के सभी सुनने वालों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आइए दोस्तों सुनते हैं हमारे एक किशोर श्रोता द्वारा भेजी गई कहानी अच्छा मूल्य चुकाया रोटियों का। सावन का मौसम था, फूल मुस्कुरा रहे थे, कलियाँ खिल रही थी। कभी कभी मंद बारिश की बूंदें दिखाई देती तो कभी विलुप्त हो जाती। आज प्रातःकाल से ही मूसलाधार वर्षा हो रही थी। घनश्याम बढ़ते हुए कदमों को तेज करते हुए अपने घर की ओर जा रहा था। उसका सारा शरीर कीचड़ से सना हुआ था। घनश्याम एक चौदह वर्षीय बालक है। यह इस कहानी का नायक है। घनश्याम का जन्म पंडित राम प्रताप के यहाँ हुआ था। वह एक गरीब ब्राह्मण थे। पुत्री के विवाह में रिश्तेदारों से कर्ज लिया और उसकी पूर्ति न करने के कारण आत्महत्या कर ली। माता ने भी अपने को पंच महाभूत में विलीन कर लिया। असहाय अकेली स्त्री के वश में क्या होता, क्या कर सकती थी? जो कर सकती थी सो किया। घनश्याम उनका इकलौता पुत्र था। प्रतिष्ठा की आड़ में उसका सब कुछ लुट गया। अब किसकी प्रतिष्ठा, किसका सम्मान? क्या यही जीवन है कि अपनी सम्मान और प्रतिष्ठा के लिए अपना सारा जीवन कुर्बान कर दे? अब कौन अपमान करेगा? किसका अपमान करेगा? उसका जो अभी संसार में नहीं रहा। किससे अपनी धन की वसूली करेगा? उससे जिसने अपने सम्मान और प्रतिष्ठा के लिए अपने जीवन को कुर्बान कर दिया। काल की दृष्टि बहुत ही भयानक होती है। न जाने किस बात, किस दृश्य और किस विचार से वह हमारे प्रमाण छीन ले। काल का चक्र घनश्याम के जीवन पर ऐसा पड़ा कि कल तक जिसके साथ उसके माता पिता उसका पूरा परिवार था, आज वह असहाय किसी भांति अपने जीवन रूपी एक पहाड़ को अपने कंधों पर उठाए हुए, हाय क्या खेल है तेरी माया का। जब तू देता है तो सारा संसार कदमों में रख देता है और जब लेता है तो उम्र का ख्याल भी नहीं रखता। निष्ठुर बड़ी प्रवृत्ति है तेरी। वह किसके साथ जाए, किससे सहायता मांगे, यही सोचते हुए घनश्याम आगे बढ़ता जा रहा था। रात काफी हो चुकी थी। अकेले इस वीरान रास्ते पर चलना खतरे से खाली नहीं था। घनश्याम ने सोचा कहीं आश्रय मिले तो आज की रात वहीं रुक जाऊँ। उसने चारों ओर देखा। कुछ दूर जाकर उसे एक मकान दिखा। मकान की बत्ती जल रही थी। शायद कोई अभी सोया नहीं था। उसे आशंका थी, क्या वह मुझे आश्रय देंगे। वह मकान के द्वार पर पहुँचा और उसने दरवाजा खटखटाया। अंदर से आवाज आई, कौन है?
घनश्याम ने करुण स्वर में कहा, मैं एक राहगीर। दरवाज़ा खुला, अंदर से एक अधेड़ उम्र का व्यक्ति बाहर आया। उम्र लगभग चौवालीस होगी, मुंह पर झुर्रियां पड़ने लगी थी। व्यक्ति ने विनम्र पूर्वक कहा, क्या चाहते हो? घनश्याम ने डरते डरते कहा, मुझे यहाँ एक रात का आश्रय मिल सकता है? युवक ने कहा, अवश्य, तुम यहाँ रह सकते हो। तुम्हारा क्या नाम है? युवक ने पूछा। मैंने भी उसी प्रकार विनयपूर्वक कहा, मेरा नाम घनश्याम है। व्यक्ति मुझे अंदर ले गया। उसने प्रेम पूर्वक मेरा आदर किया। उसने अंदर जाकर कहा, भोजन करना चाहोगे? मैंने कहा, अवश्य, रात भर से भूखा हूँ, कुछ खाया नहीं है। युवक ने कहा, अवश्य, मैं अभी लेकर आता हूँ। युवक बाहर चला गया। मैं उस कमरे को देखने लगा। कमरा बड़ा विचित्र था। एक भी खिड़की नहीं थी, मात्र एक दरवाज़ा था जो बाहर की ओर को खुलता था। वह भी छह हाथ का, और दीवार में एक छोटा सा छेद था जिससे बाहर देखा जा सकता था। कमरे में अंधेरा था, बस एक लालटेन जल रही थी। कभी कभी लालटेन की बत्ती इतनी मंद हो जाती कि कुछ दिखाई न पड़ता था, और कभी कभी पूरे कमरे को रोशनी से भर देती। मैं इसी में खोया हुआ था। तभी युवक ने कहा, कहाँ खो गए हो? भोजन कर लो, मैं तुम्हारे लिए भोजन लेकर आया हूँ। समाज ने सदा मुझे कटु वचनों से संबोधित किया, लेकिन युवक की प्रेम भावना को देखकर मैं उस पर मोहित हो गया। भोजन में ज़्यादा कुछ तो था नहीं, बस दाल और रोटियां थीं, परंतु प्रेम पूर्वक मिलने पर दाल रोटियां भी बड़े बड़े पकवानों के समान लग रही थीं। युवक ने मेरे सामने थाली रखकर कहा, बस यही है हमारे पास, अगर आप इसे ग्रहण करना चाहें तो। एक दूसरे के घर में कड़ी मेहनत करने के बाद दो रोटी नसीब होती थी, वह भी गालियां समेत। प्रेम को देखकर मेरा मन व्यथित हो उठा। जी चाहता था कि युवक को गले लगाकर अपनी सारी पीड़ा कह दूं, परंतु अपनी आंखों के समंदर को रोककर मैंने कहा, जी अवश्य, आपकी बड़ी कृपा जो आपने मुझे भोजन दिया। अगर संभव हुआ तो मैं आपकी रोटी का मूल्य ज़रूर चुकाऊंगा। युवक बोला, इसमें कृपा की क्या बात है, घर आए मेहमान को भोजन तो कराना ही चाहिए, अवश्य चुकाना, अब तुम भोजन कर लो। युवक की बातें ऐसी लग रही थीं जैसे वह मेरे वर्षों से हुए घावों पर मरहम लगा रहा हो। क्या कहूँ, कैसी वाणी थी, कैसी सहजता, कैसी सरलता, कैसा प्रेमपूर्ण आचरण। मैंने भोजन किया और फिर युवक और मेरे बीच बहुत सारी बातें हुईं। युवक की एक एक बात में इतनी मधुरता थी कि मैं खो गया उसमें। युवक ने कहा, तुम सो जाओ। इतना कहकर युवक कमरे से चला गया। मैंने लालटेन को बुझा दिया और खटिया पर लेट गया। मैं लेटे लेटे अपने अतीत के बारे में सोच रहा था। कल तक जिस प्रेम के मारे तड़प उठता था, वह प्रेम मिला तो केवल एक रात्रि के लिए। धन्य है तेरी माया, हे ईश्वर।
अपने अतीत के बारे में सोचते सोचते न जाने कब मैं निद्रामग्न हो गया, कुछ पता ही नहीं चला। अकस्मात मुझे कुछ आवाज़ सुनाई दी और मेरी निद्रा भंग हो गई। मैंने उस आवाज़ को गौर से सुनने की कोशिश की। चलते कदमों की आवाज़ आ रही थी। मैंने दीवार के छेद से देखने की कोशिश की। कुछ दिखाई दिया मुझे। क्या परछाई? काली परछाई, बहुत सारे लोगों की परछाई। और परछाई में साफ दिखाई दे रहा है कि उनके हाथ में क्या है। क्या बंदूक है? हाँ हाँ, बंदूक ही है। मगर यह यहाँ क्या कर रहे हैं? क्या यह कोई टुकड़ी है? सेना की टुकड़ी या आतंकवादियों की? तभी मेरी नज़र युवक पर पड़ी। वो कुछ कमांड दे रहा था। साफ साफ सुनाई नहीं दिया, मगर कुछ सुनाई पड़ रहा था। भाइयों, आज हम जनरल राइटर को मार उस चौकी पर कब्जा कर लेंगे और अपने अपने साथियों सहित मीरगंज में बम से हमला कर देंगे और पूरी मीरगंज को जलाकर राख कर देंगे। भाइयों, हमें कानून से, सरकार से अपनी एक एक आतंकवादी का बदला लेना है। इस घटना के बाद सरकार हमारे कब्जे में आ जाएगी और मीरगंज पर हमारा राज होगा, हमारा। यह कहकर युवक हंसने लगा। कैसी भयानक हंसी थी। समझ नहीं आ रहा था कि कुछ देर पहले जिस व्यक्ति से करुणा के भाव झलकते थे वह इतना क्रूर होगा। मेरी आशाओं का ऐसा घड़ा फूटेगा। अगर मैं जानता तो इस व्यक्ति से कभी आशा न बांधता। कभी कभी व्यक्ति के आचरण से हम उसके अंदर के भावों को जाने बिना उसे मोह कर बैठते हैं और उसका इतना भयानक परिणाम होता है जिसका ज्ञान मुझे आज जाकर हुआ। मैं युवक की बातों को सुनने लगा। तभी एक आदमी ने युवक से पूछा, सरदार, सुना है आपने किसी को आश्रय दिया है? युवक ने कहा, विजेंद्र एक चौदह साल का बच्चा है। प्यारा बच्चा है, बेचारा अनाथ है। इस जालिम दुनिया ने उसे बहुत यातना दी है। अभी सो रहा है, सुबह ही उठेगा, तब तक हम अपना काम कर चुके होंगे। सुबह होते ही यहाँ से चला जाएगा। वह बहुत गरीब है। गरीबी भी क्या कुछ नहीं कराती। गरीबी के कारण ही लोग हमसे डरते हैं और हम उन्हें लूटते हैं। लोगों को भयानक लगते हैं। सब गरीबी की माया है। क्या हमारा मन नहीं कि हम एक सम्मान भरी जिंदगी जिएं, परंतु पेट के खातिर क्या कुछ नहीं करना पड़ता। यह दुनिया भलाई की नहीं है। इस दुनिया में रोटी मांगने जाओ तो गालियाँ मिलती हैं। इसलिए इस ज़माने में रोटी मांगनी नहीं, छीननी चाहिए। वह हमारा काम है। आज मुझे पहली बार लगा कि युवक की बात में सच्चाई है। भलाई करने जाओ तो बुराई मिलती है। युवक की कुछ मजबूरियां थी जिनकी वजह से उसे इस काम में आना पड़ा, परंतु काम तो और भी हो सकते हैं। मुझसे वहाँ खड़ा न रहा गया। मैं खाट पर आकर बैठ गया। क्या कर सकता हूँ मैं, क्या करूँ? क्या उस संसार को बचाऊं जिसने मुझे सदा गालियाँ दी हैं, सदा ठोकरें मारी हैं, मेरी अवहेलना की है, और उस व्यक्ति के साथ विश्वासघात करूं जिसने मुझे अपने प्रेम भाव से कृतार्थ किया, जिसने मेरे भूखे पेट को प्रेम से रोटी खिलाई, या उस व्यक्ति का साथ दूं जिसने मुझे प्रेम से आश्रय दिया। हे ईश्वर, दो पल की खुशी दी और उसमें भी मुझे असमंजस में डाल दिया। तू ही मेरी सहायता कर।
क्या उनकी जान बचाऊं जो मेरे कभी अपने न हुए? क्या उसकी जान बचाऊं जिसने कभी मेरा साथ नहीं दिया? क्या उसके साथ रहूं जो दो पल में ही मेरा हो गया? कुछ समझ नहीं आता क्या करूं। क्या न्याय और धर्म के पद को ठुकरा दूं जिसे मेरे पिता ने मुझे विरासत में दिया था? क्या उस विश्वास को धोखा दूं जो मेरी माँ ने मुझे सिखाया था? मैं इसी दुविधा में खाट पर बैठा सोच रहा था। कुछ देर बाद मेरे मन में विचार आया कि मैं भी इस सत्य और धर्म का साथ दूंगा जिसके कारण मेरे पिता ने अपनी जान दी। वे अपनी जान दे सकते हैं तो क्या मैं एक व्यक्ति का विश्वास भी नहीं तोड़ सकता? मैं यही करूंगा, यही करूंगा। मैं ऐसा मन में विचार कर दरवाजे पर गया। मैंने देखा वह गाड़ी में बैठकर मेरी गंज की तरफ जा रहे हैं। मैंने चुपके से दरवाज़ा खोला और पीछे की तरफ दीवार कूद कर चौकी की तरफ भागा। मैं जंगलों के सहारे आधा रास्ता काटकर चौकी पर उनसे पहले पहुंच गया और मेरी गंज पर आने वाली घटना का वर्णन उनसे कर दिया। जनरल राइटर तैयार हो गए। उन्होंने आक्रमण की सूचना अपने सैनिकों को दी। तभी उधर युवक और उनके सैनिक आ गए। दोनों तरफ से गोलियां बरसाई गईं। जब पुलिसकर्मी युवक और उनकी सेना पर भारी होने लगा तो युवक के सहयोगी उन्हें छोड़कर भाग गए। जनरल राइटर ने गोली युवक के कंधे पर मारी। युवक घायल होकर गिर पड़ा। पुलिसकर्मियों ने उसे चारों तरफ से घेर लिया। युवक की नज़र मुझ पर गई। तब तो घायल अवस्था होने के कारण उसने कुछ नहीं कहा। अगले दिन युवक को कोर्ट में ले जाया गया। यहाँ युवक को फांसी का दंड मिला। कोर्ट के बाहर युवक ने मुझे देखा। उसके हाथ पैर जंजीरों से बंधे थे। उसने मेरी तरफ करुणा दृष्टि से देखा। उसके दुख को देखकर मेरे आंखों में आंसू आ गए। उसने हंसकर कहा, अच्छा मूल्य चुकाया रोटियों का। अभी आप सुन रहे थे अच्छा मूल्य चुकाया रोटियों का, जो भेजी है हमारे किशोर श्रोता हर्षपाल जी ने।